हेलो फ्रेंड्स, मैं एकता आपका अपने चैनल पे स्वागत करती हूँ और आज मैं आपको सनैल के फूल, यानी मैं फूल नहीं कहूँगी इसको, सनैल की कली, उसकी सब्ज़ी बनाना बताऊँगी। ये काफ़ी पौष्टिक होता है और बहुत ही इसमें औषधि गुण होते हैं। तो अक्सर आप बाज़ार में इसको देखते होंगे लेकिन इसके गुणवत्ता के बारे में नहीं जानते हैं। तो आज मैं उसके गुण के बारे में बताऊँगी कि कितना पौष्टिक होता है। इसमें जो छोटी बड़ी कलियाँ होती हैं वो सब्ज़ी के लिए प्रयोग की जाती हैं और मैंने बताया कि ये काफ़ी स्वादिष्ट सब्ज़ी होता है और लोग कहते हैं कि जो छोटी वाली मछली बनती है उस तरह की ये सब्ज़ी बनती है, काफ़ी अच्छा होता है। हमारे यहाँ इसको सनई कहते हैं और बंगाल में इसको सान कहते हैं, मराठी में इसको ताक कहते हैं और तेलुगु में इसको जनूम कहते हैं। मतलब अलग-अलग जगह इसे कई नामों से जानते हैं। ये काफ़ी औषधि गुणों से भरपूर होता है, तो ये सीजनल है, हमको ज़रूर ट्राई करना चाहिए। और आज मैं इसके फ़ायदे के बारे में बताऊंगी, तो अब आप ज़रूर ही इस तरह की सब्ज़ी खाएंगे। तो देखिए मैंने इसको, इसके कली को अच्छे से तोड़ के साफ़ कर लिया है, इसके जो डंठल है उसको तोड़ लिया है। और ये देखिए इस तरह की सॉफ्ट जो छोटी-छोटी कलियां हैं उस तरह मैंने इसको लिया है और सारे डंठल को मैंने तोड़ के हटा दिया है। फ्रेंड्स, अगर आपको मेरा वीडियो अच्छा लगता है तो प्लीज़ मेरे वीडियो को लाइक, शेयर, सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। मैं नए-नए तरीके की रेसिपी लेके आती हूँ। और ये देखिए मैंने सनेल को अच्छे से साफ़ कर लिया है और ये देखिए कुछ मसाला मैंने लिया है। ये तड़के के लिए लाल मिर्च, मेथी, जीरा और लहसुन लिया है। ये मैंने एक बड़ा प्याज लिया है, धनिया लिया है और मैंने धनिया है और सरसों है, हल्दी है, नमक है, लाल मिर्च है और खटाई है। तो ये सबसे पहले देखिए एक बड़े बर्तन में, आप किसी भी बर्तन में, आप चाहें तो कुकर में भी आप सनेल को उबाल सकते हैं। मैंने यहाँ एक बड़ा सा भगोना लिया है और उसमें मैं ये सनेल के फूल को बॉयल करूँगी। तो ये मैंने बताया कि ये मेरा 200 ग्राम सनेल है और इसको मैं पानी में अच्छे से उबालूँगी। तो ये देखिए मैंने पानी में थोड़ा सा नमक डाल दिया है, इससे काफ़ी ये सॉफ्ट हो जाएगा और इसको मैं पाँच मिनट तक अच्छे से पकाऊंगी। पाँच मिनट हो चुके हैं और मैंने इसको देखिए ये पाँच मिनट हो चुके हैं और मैं अब गैस बंद करूंगी और इसको स्ट्रेनर की सहायता से मैं इसका सारा पानी निकाल के और दबा दबा के इसको एकदम सूखा मतलब इस तरह मैं लूँगी। तो इस तरह मैं सारा पानी इसका अच्छे से निकाल लूँगी दबा दबा के। ये काफ़ी पौष्टिक और हेल्दी होता है। और इधर देखिए मैं इसका मसाला तैयार कर रही हूँ। मैंने प्याज ले लिया है एक बड़ा और इसमें दस लहसुन की कलियाँ लिया है और धनिया पाउडर मैं ले रही हूँ। और आप चाहें तो खड़ा धनिया भी ले सकती हैं, मेरे पास धनिया पाउडर था। और ये सरसों है, मैंने सरसों भी, मैं दरदरी सरसों पीस के रखती हूँ अक्सर इस तरह का मसाला बनाने के लिए। इसको कच्चा मसाला कहते हैं और इसको मैंने पीस के अच्छे से रेडी कर लिया है। तो ये देखिए मसाला मेरा रेडी हो चुका है।
इधर देखिए गैस पे मैंने कढ़ाई चढ़ा दिया है और इसमें एक बड़े चम्मच मैं तेल डालूँगी। तो इसमें तेल अधिक लगता है तो मैंने सिर्फ एक चम्मच डाला है, तो भी ये बहुत ही टेस्टी बनेगा। और तड़के के लिए मैं देखिए मेथी ली हूँ, जीरा ली हूँ और लहसुन ली हूँ और लाल मिर्च ली हूँ। तो ये जब मेथी और जीरा ये सब पड़ता है तड़के में तो इससे इसका टेस्ट बहुत ही अच्छा आता है, आप ट्राई करिएगा। और एक बात और बताना चाहती हूँ कि हम लोग को जो सीजनल सब्ज़ी खानी चाहिए। सीजनल सब्ज़ी काफ़ी ताज़ी और अच्छी मात्रा में रहती है, तो हमको ज़रूर खाना चाहिए। और इस सब्ज़ी को आप बैगन, आलू और टमाटर के साथ भी पका सकते हैं, वो भी बहुत टेस्ट आता है। तो ये देखिए मैं अब हल्दी डाल दे रही हूँ और अब साथ में जो मसाला मैं ली थी, इसको कच्चा मसाला कहते हैं, वो भी मैं इसको डाल के अच्छे से भूनूंगी। तो इसमें देखिए मसाला भूनने का ही मेन होता है कि आप जितना अच्छा मसाला भूनेंगे उतना ही अच्छा टेस्ट आता है। बहुत ही अच्छी सब्जी है सनैल की और इसमें काफ़ी अच्छी मात्रा में फाइबर होता है और जो हमारे मोटापा के लिए, मधुमेह रोगों के लिए काफ़ी अच्छा होता है। और यहाँ तक कि एक स्रोत में बताया गया है कि सनैल के जो फूल होते हैं वो जीवाणु रहित गुण पाए जाते हैं और इसमें ये हमारे लिए काफ़ी अच्छा होता है कई रोगों के लिए। अब मैं देखिए इसमें थोड़ा सा पानी और डाल के इसको भूनूंगी। तो ये मैंने बताया कि इसमें मसाला भुनने की ही मेन है, तो जितना अच्छा मसाला भुना रहता है उतना अच्छा टेस्ट आता है। तो देखिए लाल मिर्च डालने से भी इस मसाले का कितना सुंदर कलर आया है। तो अब मुझे इसको लगातार भूनना है। तो मैंने बताया कि ये काफ़ी अच्छा होता है, इसमें अच्छी मात्रा में फाइबर होता है जो हमारे कब्ज के लिए, हृदय रोग के लिए काफ़ी अच्छा होता है। और अब मैं सनैल का जो फूल मैं उबाल के बॉयल करके रखी थी वो मैं इसमें अच्छे से मिक्स करूँगी ताकि जो सारा मसाला है इसमें अच्छे से एब्जॉर्ब हो जाए, अच्छे से मिक्स हो जाए और बहुत ही अच्छा टेस्ट आता है। तो ये देखिए मैं इसको अच्छे से मिला रही हूँ। बहुत ही मतलब पौष्टिक होता है हमारे, मैंने बताया कि इसमें काफ़ी अच्छी मात्रा में फास्फोरस और कैल्शियम होता है जो हमारी हड्डियों के लिए और दांतों के लिए काफ़ी अच्छा होता है। तो देखिए ये सारा मसाला इसमें अच्छे से मिक्स हो चुका है। और हमको, मैं एक बात बताना चाह रही हूँ, हमको प्राकृतिक से जुड़ के रहना चाहिए और उसके सीज़न के हिसाब से हमको सब्जियाँ खानी चाहिए और ये हमारे स्वास्थ्य के लिए भी काफ़ी अच्छा होता है। तो मैंने बताया कि सनैल के फूल में थोड़ी मात्रा में प्रोटीन भी पाया जाता है और इसके फूल में फेनॉल और फेन, फेनोल तत्व पाया जाता है जो बहुत ही महत्वपूर्ण औषधि है। तो ये इसीलिए मैं आपको इस तरह की रेसिपी बताती हूँ क्योंकि आजकल जो हम लोग मिलावटी खाना खा रहे हैं तो इससे हमारे बच्चे, हमारे घर के काफ़ी सदस्य जो अक्सर बीमार हो जाते हैं।
जो सनैल का पेड़ के अन्य भाग भी काफ़ी औषधिपूर्ण माने जाते हैं तो इसकी जो जड़, पत्ती, बीज ये भी काफ़ी इलाजों में उपयोग किया जाता है। तो ये काफ़ी अच्छा होता है, ये सीजनल है, हमको इस तरह की सब्ज़ी ज़रूर ट्राई करना चाहिए। देखिए बातें करते करते मेरी सब्ज़ी पक चुकी है और इधर ये देखिए तेल भी छूटने लगा है। फ्रेंड्स, आज मेरे घर की दो दो बार लाइट चली गई थी तो मैंने आपको ये भी नहीं दिखा पाई कि नमक और मैंने खटाई भी इसमें अच्छे से मिक्स कर दिया है और गैस को ऑफ़ कर दिया है। ये देखिए मैं इसको एक बाउल में निकाल रही हूँ। ये बहुत ही टेस्टी और पौष्टिक सब्ज़ी है। देखिए इसका कितना सुंदर, ये देखने में ही कितनी सुंदर लग रही है। ये काफ़ी हेल्दी होती है और आप इसे ज़रूर ट्राई करिएगा। फ्रेंड्स, मैं कोशिश करती हूँ कि आपको नई नई जानकारियाँ दूँ और नई नई रेसिपी आपको बताऊँ जो काफ़ी पौष्टिक होता है, हेल्दी होता है, सीजनल होता है। तो फ्रेंड्स, अगर आपको मेरा वीडियो अच्छा लगता है तो प्लीज़ मेरे वीडियो को लाइक, शेयर, सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। और हाँ, कमेंट करके बताइएगा कि आपको मेरी रेसिपी कैसी लगती है। अगर अच्छी लगती है तो भी बताइएगा और अगर नहीं अच्छी लगती है तो भी बताइएगा। Thank you friends.